अब हम रफ्तार की चाहत में मौत को चुनौती देने वालों की बात करेंगे। सुपर कार या सुपर बाइक्स चलाने की चाहत हम में से बहुत से लोगों के अंदर होगी। आप में से बहुत से फॉर्मूला 1 या मोटो जीपी रेस देखने के शौकीन भी होंगे, लेकिन रफ्तार को किसी विशेष रेसिंग ट्रैक पर चलते देखना और उस रफ्तार को आम सड़कों पर कॉपी करना कई बार खतरनाक साबित होता है। करोड़ों की सुपर कार या सुपर बाइक खरीदने वालों की एकमात्र चाहत होती है उसे फुल थ्रॉटल में चलाना, दुनिया को उस वाहन की शक्ति का प्रदर्शन करना। और ये बात सभी को मालूम है कि ताकतवर इंजन्स वाली इन गाड़ियों की शक्ति उसकी रफ्तार ही है। हालांकि आमतौर पर सामान्य सड़कों पर सुपर कार्स का असली मकसद रेसिंग नहीं होना चाहिए। ये हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जिन सड़कों पर रेसिंग होती है उनको विशेष तौर पर रेसिंग के लिए ही बनाया जाता है। सामान्य सड़कों पर सुपर कार्स को तेज रफ्तार से चलाना जानलेवा साबित होता है। अक्सर जो लोग सुपर कार या सुपर बाइक खरीदते हैं वो ये बात भूल जाते हैं। आज हम ये बात इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आज इटली में एक भयानक हादसा हुआ जिसमें 2 लोगों की मौत हो गई। इस हादसे में कई सुपर कार्स थीं जिनमें फरारी और लैम्बोर्गिनी जैसी कारें थीं। इटली के सार्डिनिया में यह हादसा हुआ। यहां पर Sardinia super car experience event चल रहा था जिसमें कई सुपर कार्स एक साथ चल रही थी। यह हादसा सार्डिनिया के सैन जियोवानी सर्जियो में हुआ। इस हादसे में स्विट्जरलैंड के 2 लोगों की मौत हो गई। वहीं बॉलीवुड स्टार और फिल्म स्वदेश की एक्ट्रेस गायत्री जोशी और उनके पति विकास ओबरॉय बाल बाल बच गए। हम आपको इस हादसे का वीडियो दिखाते हैं जिससे आप इस हादसे की गंभीरता समझ पाएंगे। सुपर कार्स के बीच हुए इस हादसे का वीडियो सड़क पर चल रही एक कार के डैश कैम में रिकॉर्ड हुआ है। हम आपको वो तस्वीरें दिखा रहे हैं। सबसे पहले डैश कैम में एक कैंपर वैन जाती हुई दिखाई दे रही है। कैंपर वैन एक ऐसी गाड़ी होती है जिसको लोग कैंपिंग पर जाते वक्त ले जाते हैं। कैंपर वैन और डैश कैम वाली कार अपनी सही रफ्तार से चल रही थी, लेकिन तभी अचानक सुपर कार्स की रैली वहां पहुंच गई। ये कारें सड़क पर चल रही अन्य कारों को ओवरटेक करती जा रही थी। इस दौरान आप ये भी देख रहे होंगे, ये सिंगल लेन सड़क है जिस पर दोनों तरफ से ट्रैफिक चल रहा है। सबसे पहले पीले रंग की एक सुपर कार आगे निकलती दिखाई दे रही है। इसी के पीछे एक काले रंग की कार जाती है। इसके पीछे से सफेद रंग की एक और कार ओवरटेक करते हुए आगे बढ़ती है। ठीक इसी के पीछे नीले रंग की एक लैम्बोर्गिनी कार ओवरटेक करती है।
ये इस काफिले की चौथी कार थी। इन सभी कारों के आगे कैंपर वैन चल रही है। इसके तुरंत बाद लाल रंग की एक फरारी तेज रफ्तार से ओवरटेक करते हुए आगे निकलने की कोशिश करती दिखी। आपने ध्यान दिया होगा कि शुरुआती 3 super cars camper van को ओवरटेक करने में कामयाब हो जाती है। सभी कारों के ड्राइवर्स मौका देखकर उसके आगे निकल गए, लेकिन नीले रंग की लैम्बोर्गिनी और लाल रंग की फरारी कार कैंपर वैन के पीछे ही रह गई। आपको बता दें कि नीले रंग की लैम्बोर्गिनी कार में गायत्री जोशी और उनके पति विकास ओबरॉय मौजूद थे, जबकि उनके बिल्कुल पीछे वाली लाल रंग की फरारी कार में स्विट्जरलैंड के मार्कस और मेलिसा क्रॉथली मौजूद थे। डैश कैम में एक और लाल रंग की कार दिखाई देती है, लेकिन जब ये कार आगे आई तो उसी दौरान इसके आगे चल रही लाल और नीले रंग की कारों में जबरदस्त टक्कर हो गई। इस वीडियो में साफ नजर आ रहा है कि ओवरटेक करने के चक्कर में लाल रंग की कार के ड्राइवर ने तेजी से आगे निकलने की कोशिश की, लेकिन ठीक उसके बगल में नीले रंग की कार चल रही थी। इस कार का ड्राइवर भी ओवरटेक करने की कोशिश कर रहा था। लाल रंग की कार ने सबसे पहले नीले रंग की कार को टक्कर मारी, जिससे नीले रंग की कार कैंपर वैन के पिछले पहिए के आगे आ गई। इस हादसे में कैंपर वैन भी पलट गई। गायत्री और विकास की नीले रंग की लैम्बोर्गिनी कार टक्कर के बाद सड़क से नीचे उतर गई। हादसे के वीडियो में साफ नजर आया है कि सुपर कार चलाने वाले लोग ओवरटेक करने की जल्दी में थे। उन्होंने देखा होगा कि इस सड़क पर दोनों तरफ से ट्रैफिक चल रहा है, बावजूद इसके उन्होंने रफ्तार से सबको पीछे छोड़ने की कोशिश की और हादसे का शिकार हो गए। इस हादसे के बाद जो वीडियो सामने आया है वो और ज्यादा डरावना है। इटली की मीडिया के मुताबिक इस हादसे में लाल रंग की फरारी चला रहे 62 वर्षीय मार्कस और मेलिसा की मौत हो गई। वहीं नीले रंग की लैम्बोर्गिनी कार में मौजूद गायत्री और विकास ओबरॉय को हल्की फुल्की चोटें आईं। इस हादसे के तुरंत बाद इस सड़क को आवाजाही के लिए बंद कर दिया गया था। हादसे के तुरंत बाद फायर ब्रिगेड की टीम और एयर एम्बुलेंस घटनास्थल पर पहुंची, लेकिन उनके पहुंचने से पहले ही लाल रंग की कार बुरी तरह से जल गई थी। वीडियो में इस कार से उठता धुआं भी दिखाई देता है। इस हादसे में रफ्तार और ओवरटेक करने की जल्दी दुर्घटना की सबसे बड़ी वजह बनी। इस हादसे को देखकर यही सबक मिलता है कि कार या मोटरसाइकिल का इंजन कितना ही ताकतवर क्यों ना हो, उसकी रफ्तार की टेस्टिंग खतरे से खाली नहीं होती। फार्मूला 1 और मोटो जीपी में कार और बाइक चलाने वाले रेसर तेज रफ्तार के एक्सपर्ट्स होते हैं। इसके लिए वो लंबी ट्रेनिंग लेते हैं। रेसिंग के लिए अलग से रेस ट्रैक बनाए जाते हैं जिन पर रेस आयोजित की जाती है। इसीलिए ये समझना जरूरी है कि सुपर कार या सुपर बाइक लेने का मतलब ये नहीं है कि आप भी फार्मूला 1 ड्राइवर या मोटो जीपी राइडर बन गए हैं। हमारी सलाह यही है कि सामान्य सड़कों पर स्पीड लिमिट का ख्याल रखें। जोश में आकर ओवरटेक करने या तेज रफ्तार से वाहन चलाने की कोशिश ना करें, वो जानलेवा हो सकती है।
Zee News.